Hello students, welcome to Chirag English Window. आज की क्लास में हम टेंथ क्लास की अमंडा पोइम करेंगे। देखो क्या लिखा है इसके बारे में। एवरी चाइल्ड फील्स, प्रत्येक बच्चा मानता है, that he सी कि वह इज कंट्रोल्ड, नियंत्रित किया जा रहा है, एंड इंस्ट्रक्टेड, और उसे निर्देश दिए जा रहे हैं, not to do one thing और अनदर, ये काम नहीं करने के लिए और वो काम नहीं करने के लिए। You to may feel, आप भी अनुभव कर सकते हो, <clears throat> that your freedom is curtailed. Curtailed का मतलब होता है कम किया जा रहा है। आप भी ऐसा मान सकते हो कि आपकी आज़ादी को कम किया जा रहा है। Write down some of the things, कुछ कार्य लिखें, you want to do, जो आप करना चाहते हैं, बट your parents elders, परंतु आपके पेरेंट्स, आपके बुजुर्ग, do not allow you to, आपको वो काम करने की अनुमति नहीं देते हैं। To read the poem aloud, poem को जोर जोर से पढ़ें। फॉर्म पेयर्स, जोड़े बनाते हुए, ईच रीडिंग, और प्रत्येक पढ़े, अल्टरनेट स्टेंजास, वैकल्पिक स्टेंजा को। You are in for a surprise, आपको अचंभा होगा इस पोइम को पढ़ते हुए। <clears throat> देखो पढ़ते एक लड़की है, उसको उसके पेरेंट्स में से एक के द्वारा बार बार ये काम मत करो, वो काम मत करो, इस प्रकार से उसको बाध्य किया जा रहा है कि तेरे को ये करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए। इस प्रकार की बातें इस पोइम में हो रही हैं। देखो, डोंट बाइट your nails, अपने नेल्स को मत काटो। Amanda, Amanda. Don't hunch your shoulders, hunch का मतलब झुकाना, टू बेंड, अपने कंधों को मत झुकाओ। Amanda, Amanda. Stop that slouching, slouching होता है सुस्ती, लेजी वे। आप जिस आलस्य में रहती हो उस आलस्य को ख़त्म करो। सिट अप स्ट्रेट, सीधा बैठो। अमंडा, अमंडा। पेरेंट्स में से एक <clears throat> Amanda को कह रहा है कि ऐसे अपने कंधों को मत झुकाओ, अपने अपने नाखूनों को मत काटो, ऐसे सीधा बैठो। उसको बार बार इंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। अब यहाँ पे वो लड़की इमेजिनेशन करती है, काश मैं बिना पेरेंट्स के बंधन के होती और मैं एक परी की तरह होती, <clears throat> जलपरी जो बड़े से समुद्र में रहती उसकी तरह होती, स्वतंत्र रहती। क्या करिए देखो, there is a languid, languid होता है सुस्त सा, रिलैक्स्ड होना चाहिए, एक सुस्त सा एमराल्ड, एमराल्ड के कलर का विशाल सा हरे कलर का सी समुद्र। वो कल्पना करती है कि काश मैं एक हरे से बड़े से समुद्र में रहती जो सुस्त सा होता, जो शांत सा होता। Where the sole inhabitant, sole का मतलब ओनली, केवल, जहाँ पर मैं ही केवल एक इनहेबिटेंट निवासी होती, रहने वाली होती।
Is me मेरे रूप में। एक बड़ा सा समुद्र, काश एक बड़ा सा समुद्र होता हरे कलर का और उसमें केवल मात्र मैं एक रहने वाली होती, ए मरमेड, एक जलपरी की तरह, एक मत्स्य कन्या की तरह, ड्रिफ्टिंग जो धीरे धीरे चलती, मंद मंद चलती, ब्लिसफुली आनंदपूर्वक। या वो लड़की कल्पना करती है अपनी मदर या फादर के <clears throat> इस प्रकार से प्रतिबंध लगाने पर कि काश मैं जलपरी होती और एक विशाल सा समुद्र होता, उसमें किसी प्रकार का मेरे ऊपर कोई बंधन नहीं होता और मैं मंद मंद गति से खुशी से वहाँ चलती, वहाँ रहती। <clears throat> अब पेरेंट्स में से फिर कहा जा रहा है, did you finish your homework, क्या आपने अपना होमवर्क पूरा कर लिया? Amanda, Amanda. Did you tidy your room, tidy का मतलब व्यवस्थित करना, क्या आपने अपने कमरे को व्यवस्थित कर लिया? अमंडा, अमंडा। I thought, मेरा ख्याल है, मैं मानती हूँ। I told you, मैंने आपको कहा था, टू क्लीन your shoes, आपके जूते साफ करने के लिए। अमंडा, अमंडा। पेरेंट्स में से एक फिर कह रहा है अमंडा को, क्या आपने होमवर्क पूरा कर लिया? क्या आपने अपना कमरा व्यवस्थित कर लिया, साफ कर लिया? मेरा मतलब है कि मैंने आपको ये भी बताया था कि आप अपने जूते साफ करो। मीन्स फिर से वो कह रहे हैं ये करो वो करो, और इस चीज़ को अमंडा लाइक नहीं कर रही है। अमंडा फिर कल्पना करती है कि मैं काश पेरेंट्स ना होते और अनाथ होती तो एक अच्छा जीवन जीती, मेरे ऊपर यह प्रतिबंध नहीं होते, स्वतंत्रता का जीवन जीती। देखो क्या कह रही है, I am an orphan, काश मैं एक ऑर्फेन होती। ऑर्फेन होता है अनाथ बच्चा। रोमिंग, जो घूमती, the street गली में। काश मैं एक अनाथ होती, मेरे ऊपर प्रतिबंध लगाने वाला कोई नहीं होता और मैं गली में घूमती। आई पैटर्न, और मैं आकृतियाँ बनाती, अलग-अलग चित्र बनाती। सॉफ्ट डस्ट, मुलायम धूल में। मैं अलग-अलग चित्र बनाती मुलायम धूल में, अपने ही तरीके से खेलती। किससे चित्र बनाती? विद my हस्ड। हस्ट का मतलब होता है काम से, शांत से, बेयर फीट, नंगे पैरों से। काश मैं एक अनाथ होती, गली में इधर उधर घूमती और अपने ही पैरों से शांत से चित्र बनाती सॉफ्ट सॉफ्ट धूल में, डस्ट में। The silence is golden, silence is golden, चुप्पी सुनहरी होती है। The freedom is sweet, और आज़ादी सुहावनी होती है। लड़की कल्पना करती है कि चुप रहना भी अच्छा है, आज़ाद रहना और भी अच्छा है। वो कह रही है कि चुप रहना सुनहरा है जबकि आज़ाद रहना सुहावना है। अब फिर पेरेंट्स में से उसको बोल रहे हैं, don't eat the chocolate, chocolate मत खाओ। Amanda Amanda, remember your acne, ध्यान रखो आपको मुहासे हो सकते हैं ये खाने से। Amanda Amanda, will you please look at me, क्या आप मेरी तरफ देखोगी। When I am speaking to you, जब मैं आपसे बात कर रही हूँ। अमंडा अमंडा अमंडा, मैं तेरे से बात कर रही हूँ, तू मेरी तरफ देख भी नहीं रही है, ध्यान भी नहीं दे रही है, क्या तू इधर देखेगी। <clears throat> Amanda फिर से कल्पना करती है, फिर से किसकी कल्पना करती है, काश मैं कोई राजकुमारी होती। क्या करिए देखो, I am Rapunzel, Rapunzel एक राजकुमारी का नाम है जिसको उसके घर वालों ने एक बड़े से टावर में रख दिया था, अकेली रहती थी। एक दिन उसने अपने बाल नीचे झुकाए, एक राजकुमार उन बालों को पकड़कर ऊपर चढ़ता है और वो राजकुमारी राजकुमार के साथ चली जाती है। लेकिन यहाँ पे कहती है मैं तो ऐसा काम भी नहीं करूँगी, मैं उस राजकुमारी की तरह रह सकती हूँ लेकिन ऐसा नहीं करूँगी कि बाल नीचे झुकाऊंगी, कोई राजकुमार आएगा और वो मुझे ले जाएगा, नहीं, मैं अकेले रहना पसंद करती हूँ उस रिपुंजल की तरह, उस राजकुमारी की तरह। देखो क्या लिखा है, I am Rapunzel, मैं राजकुमारी रिपुंजल की तरह रहना चाहती हूँ। I have not a care, मुझे कोई परवाह नहीं है, मैं बेपरवाह रिपुंजल की तरह रहना चाहती हूँ। लाइफ <clears throat> जिंदगी इन ए टॉवर, एक टॉवर में गुजारते हुए, एक मीनार में गुजारते हुए। Is tranquil, यह शांत सी, एंड रेयर और दुर्लभ सी। वो कहती है मैं रिपुंजल राजकुमारी की तरह रहना चाहती हूँ, अपनी ज़िंदगी एक टावर में बिताना चाहती हूँ जो शांत सी हो और जो दुर्लभ हो, बहुत ही कम लोगों को ऐसी ज़िंदगी नसीब हो। I will certainly never let down, I will certainly, मैं निश्चित रूप से, नेवर let down, कभी नहीं नीचे झुकाऊंगी, कभी नहीं नीचे गिराऊंगी, माई ब्राइट हेयर, मेरे चमकीले बालों को। मीन्स मुझे किसी राजकुमार की ज़रूरत नहीं है, मैं अकेले ही उस टावर में रहूंगी। अब देखो last stanza, stop that sulking at once. Sulking, sulking का मतलब होता है रूठना। इस रूठने को अभी बंद करो, मीन्स रूठो मत। Amanda Amanda, you are always so moody, आप हमेशा इतनी चिड़चिड़ी रहती हो, मूडी चिड़चिड़ी। अमंडा अमंडा अमंडा, आप हमेशा चिड़चिड़ी रहती हो। Anyone would think, anyone would think that I nagged at you. Nagged का मतलब दोष निकालती रहती हूँ, कोई भी सुनेगा तो सोचेगा कि मैं आप में दोष निकालती रहती हूँ। अमंडा अमंडा।
इस प्रकार से ये पोइम जो रेबिन रोबिन कैलिन की लिखी हुई है वो कंप्लीट हो गई। पूरी पोइम का मैसेज यही है कि बच्चे हमेशा सोचते हैं कि पेरेंट्स हम पे प्रतिबंध लगाते हैं, हम ऐसे स्वतंत्र रहें, हम ऐसे स्वतंत्र रहें, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है पेरेंट्स हमारे ऊपर कोई प्रतिबंध लगाते हैं, वो हमारे अच्छे के लिए लगाते हैं। आज की क्लास में इतना ही। Thank you.